नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि UVA Safe Tablet का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है, UVA Safe Tablet को कैसे लेना चाहिए, और UVA Safe Tablet की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी दिसकस करेंगे कि UVA Safe Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, UVA Safe एक ब्रैंड नेम है, UVA Safe Tablet के अंदर सौर्ट कंपोजिशन सेफपोडोक्सीम होता है, UVA Safe Tablet 100MG वद 200MG की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, UVA Safe Tablet एक अंटिबायोटिक दवा है, UVA Safe Tablet का उपयोग शरीर में बैक्टि इंफेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, खासी होने पर, पेट में इंफेक्शन होने पर, दातों या मसूडों में इंफेक्शन होने पर, जोडों या हड्डियों में इंफेक्शन होने पर, पेशाब में इंफेक्शन होने पर और कान नाग गले या तवचा पर इंफेक इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडिशन्स है, जिनमें आपका डॉक्तर यूवी ए सेफ टैबलेट को लेने की सला दे सकता है. साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में यूवी ए सेफ टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में यूवी ए सेफ टैबलेट की वज़ह से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते है जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बदहजमी होना, तवचा पर रैशेस होना, पेट में दर्ध होना और दस्त होना आदी साइड इफेक्स UVA Safe Tablet की वज़र से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे कि UVA Safe Tablet को कैसे लेना recommended होता है. UVA Safe Tablet को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है. आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर UVA Safe 200 MG Tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं. और बारह साल से कम उम्र के बच्चों को डॉक्तर UVA Safe Tablet को शरीर के वजन के हिसाब से 10 MG पर किलोग्राम और पर डे के हिसाब से डोज को दो समान भागों में डिवाइड करके लेने की सलाह देते हैं. UVA Safe Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती हैं. इसलिए आपको UVA Safe Tablet को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए. UVA Safe Tablet को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए. जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने UVA Safe Tablet को लेने की सलाह दी है. क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक UVA Safe Tablet को लेने से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है. और antibiotic resistance होने पर वो antibiotic दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और UVA safe tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है इसलिए आपको UVA safe tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि UVA safe tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए अगर किसी व्यक्ति को liver या kidney की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए क्योंकि liver और kidney की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में UVA safe tablet की डोज घटानी पढ़ सकती है UVA safe tablet viral infection होने पर जैसे जुखाम या flu होने पर काम नहीं करती है वैसे UVA safe tablet pregnant महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी UVA safe tablet का सेवन करना सुरक्षित है इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को UVA safe tablet को लेने की सला दे सकता है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका UVA safe tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं